हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-10 के ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक को स्टडी करने वाले हैं। आपकी बुक MHI-10 के अंदर में जितने भी लेसन है, हर लेसन के अंदर में जो भी टॉपिक है, प्रीवियस ईयर एग्जाम में कौन से टॉपिक बनकर आए थे, किस तरह के क्वेश्चन बनकर आए हुए थे और दिसंबर में होने वाले एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन बनकर आ सकते हैं, इन सभी चीज़ों के ऊपर में इस वीडियो के अंदर में चर्चा करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आपकी book MA History MHI-10 को देखें तो इसके अंदर में हमें पढ़ना है भारत में नगरीकरण के बारे में। नगरों का विस्तार किस प्रकार से हुआ, नगरों का विकास किस प्रकार से हुआ, भारत के अंदर में जो प्राचीन भारत था वहां से आधुनिक भारत के सफर में नगरों का विकास विस्तार की प्रक्रिया किस प्रकार की थी, इसके बारे में इस बुक के अंदर में हम चर्चा करेंगे। इस बुक के अगर हम थोड़ा सा ध्यान से देखें तो इस बुक में टोटल नाइन ब्लॉक है। हर ब्लॉक के अंदर में चार से आपको पांच लेसन देखने के लिए मिल जाएंगे। टोटल आपको फोर्टी लेसन इस पूरे बुक के अंदर में कवर करने हैं। चलिए अपने पहले लेसन से स्टार्ट करते हैं, देखते हैं किस तरह के टॉपिक्स हमें आगे पढ़ने के लिए मिलने वाले हैं और कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है जिसको आपको पढ़कर जाना चाहिए एग्जाम के लिए, जिससे आपके एग्जाम में अच्छे नंबर बन सकते हैं। यहाँ पे हमारा जो पहला लेसन आता है जिसके अंदर में हम बात करते हैं नगरीकरण क्या है। यहाँ पे दो टॉपिक बनकर आते हैं। पहला टॉपिक आपका यही रहेगा, नगरीकरण कहते किसे हैं, नगरीकरण है क्या, नगर बनते कैसे हैं। नगर तो जैसे आज मैं दिल्ली में रह रहा हूँ, जिस जगह रह रहा हूँ, तो आज से पंद्रह सोलह साल पहले जब हम यहाँ पे आए थे तो पूरे चारों तरफ खेत था, ठीक है, प्रॉपर तरीके से विकास नहीं हुआ था, ना रोड था, ना लाइट थी, ना बत्ती था, कुछ नहीं था। पर आज जिस जगह पे मैं हूँ, यहाँ से अगर मैं बाहर निकलना चाहता हूँ तो आधे से एक घंटे का टाइम लग जाता है मुझे क्राउड से बाहर आने में, रश से बाहर आने में। जो ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हो गया है, बहुत ज़्यादा रश हो गया लोगों का, ठीक है, बहुत ज़्यादा मकान बन गए हैं। तो किस तरीके से विस्तार हुआ, किस तरीके से ये पूरा निर्माण हुआ, इसके बारे में इस टॉपिक के अंदर में आपको बताना होता है। दिल्ली का एग्जाम्पल तो नहीं दोगे, नॉर्मली भारत के अंदर में नगरीकरण का शुरुआत किस तरह से देखा जाता है, क्या लोगों का क्या मानना है, किस तरह की क्या अवधारणा है लोगों की, इसके बारे में यहाँ पे डिफाइन करना होगा आपको। इसका जो सेकंड टॉपिक होता है नगरीय केंद्रों के प्रमुख लक्षण। अब देखो कोई भी नगरीय केंद्र है, नगरीय केंद्र होता क्या है, जैसे दिल्ली के अंदर में सदर बाजार आपने सुना होगा, कन्नाट प्लेस सुना होगा, ठीक है, करोल बाग सुना होगा, एनएसपी सुना होगा। तो इस तरह के जो शहर है ना, जहाँ पे जिसके इर्द गिर्द पूरी इकोनॉमी बसती है, तो उसको हम नगरीय केंद्र बोलते हैं। बिहार के अंदर में पटना है, जिला है पटना, पर जिला होने के कारण से उसके आसपास का जो क्षेत्र है बहुत ज़्यादा विकसित है। उसी तरीके से ना यूपी का लखनऊ ले लो, और भी बहुत सारी जगह है जो पूरी तरह से विकसित है। आज के समय में बनने वाला अयोध्या है, ठीक है, जो कुछ टाइम के अंदर में राम मंदिर के उद्घाटन के साथ में वो भी एक नगरीय केंद्र के तौर पे स्थापित हो जाएगा और बड़े नगरीय केंद्र के तौर पे स्थापित हो जाएगा, ठीक है। तो किस तरीके से इसके प्रमुख लक्षण होते हैं, तो यहाँ पे सुविधाएं ज़्यादा रहती हैं, आसपास का जो क्षेत्र होता है बहुत ज़्यादा विकसित होता है। तो कुछ इन चीज़ों के लक्षण किस प्रकार के होते हैं नगरीय केंद्रों के, वो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। चलते हैं अगले लेसन की ओर, लेसन नंबर सेकंड, जहाँ पे हम बात करते हैं प्राचीन नगरों के अध्ययन संबंधित विभिन्न विचारधाराओं के बारे में। जो प्राचीन नगर थे तो उनको स्टडी करने के लिए कौन कौन सी आइडियोलॉजी रही, किस तरह की आइडियोलॉजी रही, इसके बारे में इस चैप्टर के अंदर में पढ़ने के लिए आता है। और इस चैप्टर का जो क्वेश्चन होता है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है।
इसमें क्वेश्चन आपको पढ़ने के लिए मिलता है कि प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर, हड़प्पाकालीन नगर के बारे में बताना होता है कि हड़प्पाकालीन नगर किस प्रकार का था। देखो, जब हम भारत के बारे में स्टडी करते हैं, भारतीय इतिहास के बारे में स्टडी करते हैं, तो हड़प्पा सभ्यता one of the important part रहता है हमारे इतिहास का, ठीक है। तो हड़प्पा जाना किस लिए जाता है भैया? अपने नगर के लिए मशहूर है। जो वहाँ का नगर नियोजन व्यवस्था थी, नगरों का निर्माण किस प्रकार से हुआ, इसके लिए ही हड़प्पा फेमस है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे हड़प्पा के हड़प्पा के नगरकालीन व्यवस्था के बारे में बताना है कि नगर का निर्माण किस प्रकार से हुआ, किस तरह से दुर्ग और निचला जो निचला शहर था उसका निर्माण किया गया, किस तरह से घरों का निर्माण किया गया, ठीक है। इसको यहाँ पे डिफाइन करके आपको बताना होगा, ठीक है। घरों का निर्माण करते समय किन बातों का ध्यान रखा गया, किस तरीके से निर्माण किया गया, नालियाँ नालियों का निर्माण किस प्रकार से हुआ, जल निकासी प्रणाली किस प्रकार से बनाई गई, जो पूरा नगरीकरण व्यवस्था है उसको आपको यहाँ पे डिफाइन करना रहेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। अब देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन आ जाता है ना विस्तार वाला, आपको लेसन नंबर अगर सिक्स को देखोगे तो यहाँ पे सेम क्वेश्चन है हड़प्पा बस्तियों का विस्तार। तो यहाँ पर ही अगर आप पढ़कर चलोगे कि हड़प्पा बस्तियों का विस्तार कैसे हुआ। अब ऐसा तो है नहीं लिमिटेड, जैसे मैंने जब जहाँ पे जमीन लिया दिल्ली के अंदर में, जहाँ पे मैंने घर बनाया, जहाँ पे मैं रहता हूँ अभी, तो आज से पंद्रह साल पहले बस छोटा सा एक घर था मेरा और आसपास में कुछ नहीं था। पर धीरे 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 फैलाव होते होते कभी हमने सोचा नहीं था कि जो मतलब जो दूसरा दूर दूर तक जहाँ तक नजर जाती थी ना कि वहाँ पर भी इस गंदगी में भी कोई आदमी घर आके बनाएगा। पर आज के समय में ना वो इतना ज़्यादा विकसित हो चुका है कि हम खरीद नहीं सकते दोबारा ज़मीन कि हम अपना घर बना सके दोबारा यहाँ पर। मतलब एक कॉन्सेप्ट में बता रहा हूँ कि क्या चीज़ें हैं। तो हड़प्पा बस्तियों का विस्तार कैसे हुआ, किस तरीके से उसका फैलाव हुआ, इसके बारे में भी क्वेश्चन रहता है। साथ ही साथ निर्वाह के बारे में रहता है कि लोग जो वहाँ पर रहते थे किस तरह से निर्वाह कहते थे करते थे। निर्वाह मतलब उनका जीवन व्यापन करने का तरीका किस तरीके का था। अगर आप निर्वाह के टॉपिक को देखो तो लेसन नंबर सेवन पे आ जाओ, यहाँ पे आपको निर्वाह का टॉपिक दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पे साथ ही साथ एक क्वेश्चन मिलता है आपको सामाजिक विभेद का कि हड़प्पा सभ्यता के अंदर में सामाजिक विभेद मतलब सोसाइटी के अंदर में किस तरह के डिफरेंसेस थे, किस तरह से आपस में लोगों के अंदर में विभेद था। विभेद मतलब जैसे होता है ना आज के समय जाति आधार पर, रंग के आधार पर, अमीर गरीब के आधार पर, तो उसी तरह से हड़प्पा सभ्यता में भी क्या सामाजिक विभेद था? तो बिल्कुल था। आप अगर हड़प्पा सभ्यता के नगरीकरण की नियोजन व्यवस्था को पढ़ते हो तो आपको समझ में आता है कि नगर दो पार्टों में बटे हुए थे, दुर्ग और निचला शहर। दुर्ग जो था ऊंचाई पे बसा हुआ था, निचला शहर नीचे में बसा हुआ था, ठीक है। तो ये क्या एक तरीके से सामाजिक विभेद को दिखाता है और ये माना जाता है कि जो दुर्ग शहर था वो आधिकारिक वर्गों के लिए था और निचला शहर जो कर्मचारी जो लोग हुआ करते थे उनके लिए बनाया गया होगा। तो इस तरीके से ये वाला टॉपिक भी आपका आ जाता है। तो एक चैप्टर के अंदर में आपके तीन चैप्टर कवर हो जाते हैं। चैप्टर नंबर टू जिसके अंदर में हड़प्पाकालीन नगर के बारे में बताना है आपको, किस तरह से विस्तार हुआ इसके बारे में भी बता सकते हो, और निर्वाह किस तरह से करते थे ये भी बता सकते हो, और सामाजिक विभेद किस प्रकार का था ये भी बता सकते हो। सामाजिक विभेद वाला जो क्वेश्चन रहेगा चैप्टर नंबर एट से रहेगा, ठीक है। तो सिक्स सेवन एट यहाँ पे तीनों यहाँ पे आपके कवर हो जाते हैं, ठीक है। समझ में आता है। चलिए अगला बढ़ते हैं, अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। अगला चैप्टर आप अगर देखोगे तो चैप्टर नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं मध्यकालीन नगरीकरण के अध्ययन संबंधित विभिन्न विचारधाराएं। अब देखो प्राचीन नगर मतलब जो स्टार्टिंग का जो इनिशियल टाइम था ना, एशियन सिटीज थे, उसके बारे में तुमने बात कर लिया, क्योंकि एशियन सिटीज के अंदर में हड़प्पा सभ्यता आ जाता है। जब आप बात करते हो मध्यकालीन नगरों के बारे में, जो मिडाइवल टाइम पीरियड के नगर थे, तो उनका अध्ययन किस प्रकार से किया गया, कौन कौन से नगरों का उदय हुआ, क्या रीजंस थे उदय होने के, तो इसके बारे में बनते हैं क्वेश्चन, बट कुछ खास नहीं है, कई बार एग्जाम में पूछते हुए नहीं देखा जाता है। ठीक है, चैप्टर नंबर फोर इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे लेफ्रेव की स्थान की अवधारणा करके क्वेश्चन बनकर आ जाता है, मेन क्वेश्चन भी रहता है और कई बार टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन भी आ जाता है, शॉर्ट नोट के अंदर में भी आ जाता है कि भैया लेफ्रेव की ना स्थान की अवधारणा बताइए। अब देखो, घर बनाने के लिए, कोई नगर का निर्माण करने के लिए स्थान की जरूरत होती है। हवा हवाई बातों में तो स्थान नहीं, निर्माण नहीं कर सकते ना घर का ना, तो उसके लिए क्या चाहिए होता है, स्थान की जरूरत होती है, एक जगह की जरूरत होती है, क्षेत्र की जरूरत होती है। तो लेफ्रेव का क्या मानना था, स्थान की अवधारणा किस प्रकार की थी लेफ्रेव की, इसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है और यही आपको बताना होता है। चैप्टर नंबर फिफ्थ की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर फिफ्थ जहां पे हम बात करते हैं प्रारंभिक नगरवाद का परिचय, इंपॉर्टेंट चैप्टर भैया, यहाँ पे क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। प्रारंभिक नगरवाद के परिचय की अगर हम बात करें तो यहाँ पे तीन टॉपिक आते हैं, नगर, नगरवाद और नगरीकरण क्या है। ये टॉपिक आपका बीस नंबर में भी आएगा और शॉर्ट नोट्स के अंदर में भी आपको देखने के लिए मिलेगा, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में भी आता है। तो नगर, नगरवाद और नगरीकरण क्या है। नगर जो भी इमारतें बनी हुई आसपास का जो क्षेत्र है नगर कहलाता है। नगरवाद रहने वाले जो व्यवस्था किस प्रकार से हुआ, पूरा जो स्वरूप है उसका नगरीकरण कहलाता है। तो किस तरह से नगर, नगरवाद, नगरीकरण है वो उसको यहाँ पे बताना है, प्रारंभिक नगरवाद का परिचय देते हुए। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, इसको आप स्टडी करके चलोगे। Chapter number six, chapter number seven, chapter number eight मैंने ऑलरेडी बता दिया। चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर में हड़प्पा बस्तियों का विस्तार किस प्रकार से हुआ। चैप्टर नंबर सेवन के अंदर में जो लोग थे निर्वाह किस तरह से करते थे, निर्वाह के लिए किस तरह से अर्थव्यवस्था पर निर्भर थे वो, विनिमय नेटवर्क किस प्रकार का था। विनिमय नेटवर्क मतलब क्या, एक दूसरे से लेन देन किस तरीके से करते थे, किस तरीके से किसी वस्तु के बदले में दूसरी वस्तु लेते थे, विनिमय किस प्रकार से करते थे, बार्टर सिस्टम किस प्रकार का था, ठीक है, वो उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है। साथ ही साथ अब देखो, निर्वाह के लिए ऐसा तो होगा नहीं कि सिर्फ कृषि कर रहे हैं या फिर एक वस्तु के बदले दूसरा वस्तु ले रहे हैं, तो कुछ ना कुछ उनका रोजगार भी होगा, ऑक्यूपेशन भी होगा। तो शिल्प उत्पादन किस प्रकार से करते थे, उसके साक्ष्य क्या मिले शिल्प उत्पादन को लेकर, इसके बारे में आपको बताना होगा। ठीक है, यहाँ पे समझ में आता है। चैप्टर नंबर एट जहाँ पे हम बात करते हैं कि किस प्रकार के जो भौतिक साक्ष्य मिले, जो भी वहाँ पे प्रमाण मिले भौतिक आधार पर, उसके आधार पर हम कैसे मानते हैं कि सामाजिक विभेद था। तो सामाजिक विभेद के लिए मैंने आपको बताया कि जो शहर था दुर्ग और निचला शहर में बटा हुआ था, जिसके आधार पर हम बोलते हैं कि जो वहाँ पे भी सामाजिक विभेद होगा, लोगों के अंदर में डिफरेंसेस पाए जाते होंगे कि ऊंच नीच का यहाँ पे भी कहीं ना कहीं मानना होगा। तो ये चीज़ें यहाँ पे दिखाने के लिए हमें बता सकते हैं। ठीक है, समझ में आता है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर नाइन। उससे पहले मैं थोड़ा सा आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि काफ़ी स्टूडेंट्स के मैसेज आ रहे थे कि सर आप वीडियो नहीं बना रहे, तो एक रीज़न है कि हम कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तकनीकी तौर पे वीडियोस नहीं बना पा रहे हैं। हमारा जो भी जो भी सिस्टम है, लैपटॉप की बात करें या बाकी चीज़ की बात करें, वो कुछ वर्क नहीं कर पा रहा था काफ़ी समय से। तो एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आपके ना स्क्रीन पे नीचे में एक नंबर आ रहा होगा, जो भी स्टूडेंट हमें देख रहे हैं और The E Nub को देखने के बाद आपको लगता है कि कहीं ना कहीं हेल्पफुल है आपके एग्जाम के लिए और वैल्यूबल रोल प्ले करता है, तो जो भी आपका सहयोग हो आप हमें डोनेट कर सकते हैं, ठीक है। जो भी जितना भी आपसे बन सके, पाँच दस पचास पाँच सौ जो भी है वो आप डोनेट कर सकते हो, ठीक है। और नंबर नीचे दिया हुआ है, उन नंबर पे डोनेट जरूर करें। विश्वजीत मेरे नाम से ही वो आएगा आपका, जो भी फ़ोन पे, पेटीएम या जी पे करोगे तो वहाँ पे मेरे नाम से ही आ जाएगा, ठीक है। तो आप उस पर डोनेट कर सकते हैं। और जो भी डोनेट करते हैं तो अपना ना, अगर कर रहे हो आप तो हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़े, वहाँ पे जुड़ने के बाद भी डायरेक्टली मुझसे अपना वो स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हो कि मैंने डोनेट किया। और साथ ही साथ डोनेट करने के साथ ही साथ आप क्या कर सकते हो कि आप जो भी क्वेश्चन है कैसे भी हैं, जो भी, जैसे देखो आप डोनेट करने का मतलब ये नहीं कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए वो चीज़ें की जाएँ, तो जितना हमसे बनेगा, जितना हम आपके लिए कर सकते हैं, किसी भी तरीके से जो भी आपकी मदद होगी ना वो हम करेंगे, आपके लिए प्रॉमिस करेंगे कि हम आपका टाइम से करवाएं बाकी चीज़ें और आपकी हेल्प करें जिससे आपके अच्छे नंबर आए। तो आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। किसी भी तरह का कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन समझ में ना आ रहा हो, कोई टॉपिक समझ में नहीं आ रहा हो, तो हमसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो, हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ सकते हो। और एनी टाइम 24/7 हम वहाँ पे रहेंगे आपकी हेल्प के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करें लेसन नंबर 9 के अंदर में, तो लेसन नंबर 9 के अंदर में पढ़ना है एक प्रमुख नगरीय केंद्र का अध्ययन मोहनजोदड़ो के बारे में। देखो यहाँ पे तीन टॉपिक बनकर आते हैं। पहला टॉपिक आपका रहेगा मोहनजोदड़ो के शिल्प कार्य। अब मोहनजोदड़ो के अंदर में शिल्प कार्य को लेकर किस तरह के साक्ष्य मिले, ठीक है, किस तरह का शिल्प कार्य किया जाता था, शिल्प उत्पादन केंद्र किस प्रकार के थे, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। सेकंड क्वेश्चन आपका रहेगा मोहनजोदड़ो नगर की मुख्य विशेषता। अगर आप नगरों को देखो तो नगरों की विशेषता किस प्रकार की थी मोहनजोदड़ो की, और जो हड़प्पा सभ्यता या मोहनजोदड़ो की बात करो तो वो नगर नियोजन व्यवस्था के लिए ही जाने जाते थे। तो नगर किस प्रकार के थे, नगर का विस्तार किस प्रकार से हुआ, इनकी मुख्य विशेषता किस प्रकार की थी, ये क्वेश्चन यहाँ पर बनकर आता है। थर्ड टॉपिक यहाँ पर रहता है आपका मोहनजोदड़ो नगर की संरचना के बारे में। इनकी संरचना किस प्रकार की थी, किस तरह से बनाए गए थे, स्नानागार का निर्माण किस प्रकार से किया जाता था, बाकी चीज़ों का निर्माण किस प्रकार से किया गया था, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे रहता है। तीनों को यहाँ पे आप बता सकते हो। दो सेकंड का ब्रेक लूंगा दोस्तों पानी के लिए। Thank you so much. तो ये हमारा लेसन नंबर 9 जहाँ पे तीन टॉपिक आते हैं। अगर इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करें तो ये इंपॉर्टेंट लेसन तो है, क्योंकि कई बार मोहनजोदड़ो से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनकर आएगा। और यहाँ पे जो क्वेश्चन रहेगा ना, नगरों का मुख्य विशेषता या फिर नगरों की संरचना, ये दो टॉपिक आपके बनकर आते हैं एग्जाम में, तो इन दोनों टॉपिक को आपको अच्छे से तैयारी करके चलना है। नगरों की संरचना के बारे में ऑलरेडी आपको पता होगा, क्योंकि आपने बहुत बार पढ़ा होगा नगरों की संरचना के बारे में, किस तरह से नगरों का संरचना किया गया, किस तरह से नगरों का निर्माण किया गया, दुर्ग, निचला शहर, बाकी सारी चीज़ें किस प्रकार की थी, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आएगा। लेसन नंबर 10 के बारे में अगर हम बात करें तो उत्तर भारत में प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्रों का पुरातत्व, अभ्युदय और विशेषताओं के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। और इसके जो टॉपिक है, दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है लेसन नंबर टेन का। इसमें नॉर्मली पूछा जाता है कि जो नगर थे उनका उदय किस प्रकार से हुआ, ठीक है, नगरों के जो नगरीय केंद्र है उनकी विशेषता किस प्रकार की थी, ठीक है। तो यहाँ पे जो दो टॉपिक बनकर आते हैं ना, तो पहला तो ये रहता है कि प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्र का विशेषता, जो स्टार्टिंग के जो नगरीय केंद्र थे उनकी विशेषता किस प्रकार की थी। तो यहाँ पे किलेबंदी थी नगरों के अंदर में, ठीक है, नगरों का फैलाव दूर दूर तक हुआ कर किया जाता था, विस्तार अच्छा खासा होता था नगरों का। साथ ही साथ सार्वजनिक और धार्मिक भवनों का भी निर्माण किया जाता था नगरों के अंदर में, ठीक है। तो इस तरीके से प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों को बता सकते हो। दूसरा जो टॉपिक रहता है कि गंगा घाटी के प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्रों के बारे में, कि जो गंगा घाटी है, गंगा घाटी मतलब क्या, मैदानी क्षेत्र, उत्तर भारत का जो मैदानी क्षेत्र है उसके अंदर में नगरों का विस्तार किस प्रकार से हुआ, ठीक है। तो देखोगे गंगा घाटी के जो क्षेत्रों को देखोगे तो कठोर मिट्टी से बना हुआ क्षेत्र है, ठीक है, जहाँ पे नगरों का निर्माण करने के लिए और वहाँ पे उपजाऊ भूमि ज़्यादा थी, ठीक है, साथ ही साथ क्योंकि जलोढ़ मृदा ऊपर से बहकर आती थी तो उसके कारण से क्या होता था, उपजाऊ भूमि थी तो वहाँ पे नगरों का विस्तार ईजिली हुआ, नगरीय केंद्रों का उदय जल्दी हुआ और यातायात के साधन के तौर पर भी नदियों का जो गंगा घाटी था उसका उपयोग किया जाता था। यहाँ पर भी देखोगे तो नगरों का आकार बड़े रूप में विस्तार हुआ, बाहरी क्षेत्र में भी फैलाव हुआ। ऐसा नहीं होता था कि नगर यहाँ पे है तो यहीं पर फैलाव होगा, इसका जो बाहरी क्षेत्र था वहां पर भी इसका विस्तार हमें देखने के लिए मिल जाता है। किलेबंदी घर बनाए जाते थे, किलेबंदी की जाती थी, घरों का निर्माण जो था वो अलग अलग तरीकों से किया जाता था। शिल्प कार्य के लिए भी ये चीज़ यहाँ के जो क्षेत्र थे वो प्रसिद्ध थे, इसके लिए माना जाता था। शिल्प कार्य के कारण से भी यहाँ पे नगरीय केंद्रों का उदय देखा जाता है, जो अलग अलग तौर पे यहाँ पे वर्क के तौर पे या फिर जीवन निर्वाह के तौर पे आगे कार्य किया जाने लगा लोगों के द्वारा। तो ये चीज़ें यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो। लेसन नंबर इलेवन जहाँ पे हम बात करेंगे प्राचीन नगरों के अभ्युदय का पुरातत्व और प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्रों की विशेषता दक्षिण भारत के बारे में। देखो ये जो ऊपर वाला क्वेश्चन था यहाँ पे उत्तर भारत का था, अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है आपका दक्षिण भारत से स्पेशली क्वेश्चन है कि दक्षिण भारत के अंदर में किस तरह से प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्रों का उदय हुआ और उनकी क्या विशेषता थी। तो यहाँ पे क्वेश्चन यही बनकर आता है कि प्रारंभिक तमिलकम नगरीय जो नगरीकरण का पैटर्न क्या है वो बताइए, या इसकी विशेषता क्या है वो बताइए। तो ये वाला जो क्वेश्चन है ना शॉर्ट नोट में भी आता है, ठीक है, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन में भी बनकर आता है कि प्रारंभिक तमिलकम नगरीकरण का जो विशेषता है या पैटर्न है उसके बारे में शॉर्ट नोट्स में भी बनकर आ जाता है। और यहाँ पे अगर तमिलकम क्षेत्रों का देखोगे तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध मंदिरों का निर्माण किया गया, ठीक है, पौराणिक शैली के अंदर में जो नगर था उसका विस्तार किया गया। नगरों का ना केंद्र, नगरीय केंद्रों के तौर पर इनका विस्तार हो रहा था। नगरीय केंद्र का विस्तार मतलब क्या, नगर केंद्र अगर बनाते हो तो उसका आसपास का क्षेत्र ज्यादा विकसित होता है, अधिक विकसित होता है, इस तरह तौर पे नगरीकरण का शुरुआत वहां पे किया जाने लगा। तो तमिलकम क्षेत्रों के अंदर में नगरीकरण का शुरुआत किस प्रकार से हुआ, उनके पैटर्न क्या थे, उनकी विशेषता किस प्रकार की थी, ये आपको इस क्वेश्चन के अंदर में बताना होगा। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा।
कई बार शॉर्ट नोट में भी आता है और मेन क्वेश्चन में भी बनकर आता है तमिलकम नगरीकरण का क्वेश्चन, तो इसको आप लेके चलोगे। लेसन नंबर ट्वेल्व के बारे में बात करूँ तो कुछ खास लेसन नहीं है, बट अगर हम इसके अंदर में देखें तो नगरीकरण के जो नगरीकरण के अगर आप देखोगे केव और अन्य प्रकार के स्थान, ठीक है, किस तरह के अलग अलग टाइप की स्पेस है नगरीकरण के अंदर में। तो यहाँ पे दो टॉपिक रहते हैं आपके, भारतीय वन की अवधारणा, भारतीय साहित्य साहित्य के अंदर में वन की अवधारणा क्या है। भारतीय साहित्य मतलब जो भी ग्रंथ मिले वहाँ पे जंगलों को लेकर, वनों को लेकर क्या आइडियोलॉजी है, किस तरह की अवधारणा है, किस तरह का थिंकिंग है लोगों की, इसके बारे में बताया गया जो भी साहित्य के अंदर में। तो देखो ज़्यादातर देखोगे ना जो नगर, जो वन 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 होता था उसका एक इंपॉर्टेंस होता था भारतीय साहित्य के अंदर में दिखाया गया, ठीक है, किस तरीके से उसको लेकर ग्राम और बाकी चीज़ों का बांटा गया, मतलब अलग अलग तरीके से डिवाइड किया गया कि इसको हम यूज़ कर सकते हैं, इसको यूज़ नहीं कर सकते। तो जंगलों का महत्व क्या है, वनों का महत्व क्या है, उसके बारे में यहाँ पे बताना होता है। तो कुछ खास टॉपिक रहता नहीं है, बट फिर भी एक स्टडी करके आप चल सकते हो। यहाँ पे जो पहला टॉपिक इसका रहता है, प्रारंभिक ऐतिहासिक ग्रंथों के अनुसार नगरों और ग्रामों के बीच में अंतर किस प्रकार का था। अब देखो जो ऐतिहासिक ग्रंथ मिले भारत के अंदर में, वहां पे नगर और ग्राम को किस तरह से डिफाइन किया गया। जो नगर होता था घनी आबादी वाला क्षेत्र होता था, ग्राम घनी आबादी वाला क्षेत्र नहीं होता था। ग्राम के अंदर में हर तरह की सुविधाएं नहीं मिलती थी, जबकि नगर के अंदर में हर तरह की सुविधाएं उपलब्ध होती थी। तो इस तरीके से आप इन चीज़ों को डिफाइन कर सकते हो। लेसन नंबर थर्टीन जहाँ पे हम बात करते हैं समकालीन ग्रंथों के अंदर में नगरों के बारे में। जो समकालीन ग्रंथ मिले उनके अंदर में किस प्रकार से नगर था। तो अर्थशास्त्र में राजधानी का चित्रण, अर्थशास्त्र क्या है तो भैया मौर्य साम्राज्य का जो जानकारी के स्रोत के तौर पे अर्थशास्त्र एक प्रमुख पुस्तक के तौर पे जाना जाता है। तो इसके अंदर में नगरों का चित्रण किस प्रकार से किया गया, नगर होते किस प्रकार के हैं, ठीक है, नगरों का विस्तार किस प्रकार से किया हुआ, नगर को किस तरह से प्रशासन के तौर पर संभाला जाता था, ठीक है, नगर को किन किन भागों में बांटा गया, नगर को संभालने के लिए क्या क्या चीजें की गई, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। आपने मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ा ही होगा, महाजनपद के बारे में पढ़ा ही होगा। तो महाजनपदों का निर्माण क्यों हुआ, तो एक तरह से नगरों का विस्तार करने के लिए, नगरों पे कंट्रोल रखने के लिए राजा के द्वारा, ठीक है, नगर सही तरीके से सही स्वरूप में विकसित हो सके उसके लिए यहाँ पे महाजनपद जैसे आइडियोलॉजी का मतलब जो एक अवधारणा थी उसका विकास किया गया। तो नगर किस प्रकार के होते हैं, नगर राजधानी का चित्रण किस प्रकार से किया गया, मगध जो राजगीर है उसका किस प्रकार से विस्तार हुआ, इसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है। पाटलिपुत्रा का विस्तार किस प्रकार से हुआ, इसके बारे में आपको बताना है। तो ये चीजें यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो, इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा यहाँ पे। लेसन नंबर फोर्टीन, तक्षशिला घाटी में प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों का पुरातात्विक परिप्रेक्ष्य के बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। अगर हम इसके बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको दिखेगा तक्षशिला घाटी के अंदर में जो प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर किस प्रकार के थे, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आएगा। तो तक्षशिला घाटी के अंदर में जो स्टार्टिंग के टाइम में किस प्रकार से नगर आपको देखने के लिए मिलते हैं, किस प्रकार के उसके प्रमाण हैं, वो आपको बताना होगा, ठीक है। तो कुछ खास टॉपिक नहीं रहेगा, इसको यहाँ पे छोड़ सकते हो। लेसन नंबर फिफ्टीन की अगर मैं बात करूँ, लेसन नंबर फिफ्टीन के अंदर में आ जाता है उत्तर गुप्त काल के अंदर में नगरीकरण पुरातात्विक साक्ष्य। जो उत्तर गुप्त काल का टाइम पीरियड शुरुआत होता है वहां पे नगरीकरण के पुरातात्विक साक्ष्य किस प्रकार से मिले। पुरातात्विक साक्ष्य क्या होते हैं, जो मतलब फिजिकल तौर पे ना किस तरह के आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के पास में प्रमाण मिले, साक्ष्य मिले, उसके बारे में बात किया जा रहा है। साक्ष्य हमेशा दो तरह के होते हैं, एक साहित्यिक साक्ष्य होते हैं जिसमें किसी तरह का कोई किताब और बाकी चीज़ों के बारे में बात की जाती है, दूसरा आपका पुरातात्विक साक्ष्य रहता है, और जिसके अंदर में कोई जो फिजिकल तौर पे ना कोई इमारत के प्रमाण मिलते हैं, कोई मृत भांड मिलता है, कोई चीज़ें मिलता है, तो उसको हम पुरातात्विक साक्ष्य के तौर पे लेके चलते हैं। देखो मैं जानता हूँ बहुत सारे बच्चे अभी कमेंट कंप्लेन करने वाले हैं कि सर पीछे ना बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है, बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही है, सुनने में दिक्कत हो रहा है। तो मैं पहले ही क्लियर करके चलूँगा कि जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि हम कुछ तकनीकी तौर पे प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, और जो भी ये चीज़ें हम यूज़ कर रहे हैं इस समय पे, चाहे हमारा माइक हो बाकी चीज़ें हों, तो वो किसी और से हम लेके चल रहे हैं, तो मतलब प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा है। Just we are trying to help every student कि जिनका भी एग्ज़ाम है नेक्स्ट अट्ठाईस तारीख को, तो वो उनके लिए हेल्पफुल हो, उसके लिए बस हम वीडियो बना रहे हैं। तो मैं यही आप सबसे उम्मीद करता हूँ कि अगर हमारी वीडियो आप सभी स्टूडेंट को वैल्यूबल लग रही है तो जो नीचे में नंबर दिखाया जा रहा है उस पर आप पेमेंट करेंगे, कुछ हल्का सा डोनेट करेंगे। ये नहीं कह रहा कि आपको अपना घर मकान बेच के डालना है उसके अंदर में, जो भी आपका बन सकता है ना, जो भी आपका पाँच दस पचास पाँच सौ, वो आप उसके अंदर में डोनेट कर सकते हो, ठीक है। और जिससे हमें एक हेल्प मिलेगी, हम आपके लिए काम करने में अच्छा लगेगा हमें, ठीक है। और मेन चीज़ क्या है कि ये जो वर्क है जो मैं पढ़ाता हूँ यहाँ पे, तो ये एक हॉबी के तौर पे है, जो एक हॉबी है कि हाँ पढ़ाना है तो उसके लिए हम पढ़ाते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि कुछ हमें मिल रहा है, कुछ अलग से हमें पैसे मिल रहे हैं, ऐसा कुछ रहता नहीं है। बहुत कम, एकदम नाम मात्र का हमें यूट्यूब से मिलता है, वो भी बहुत टाइम लग जाता है मिलने में, ठीक है। उतना नहीं है, इनफ नहीं है कि हम इसमें हम अपनी चीज़ों को इम्प्रूव कर सकें। तो इसके लिए आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। तो अगर आप कर सकते हैं, if you are app कैपे मतलब कैपेबल हैं, तो आप ज़रूर मदद कीजिए हमारी, जिससे हमें बहुत ज़्यादा मतलब खुशी हो और आगे बढ़ सके आपके साथ में हम और आपकी सहयोग कर सके आपको आगे बढ़ाने में। तो यहाँ पे वीडियो आगे बढ़ाते हैं और स्टार्ट करते हैं वापस से। लेसन नंबर 15 के अंदर में देखिए तो उत्तर गुप्त काल के नगरीकरण के बारे में बात करते हैं कि पुरातात्विक साक्ष्य किस प्रकार के रहे। पुरातात्विक मतलब क्या, जो पौराणिक तौर पे जो चीज़ें मिली ना, जैसे कोई भी सबूत मिला, इमारतों का बारे में मिला या बाकी कोई चीज़ें मिली, शवदाह मिला, स्मारक मिले, उसके आधार पर पूछा जाता है। तो यहाँ पे उत्तर गुप्त काल में विनगरीकरण क्या होता है। नगरीकरण मतलब नगरों का विकास करना, नगरीकरण का शुरुआत होना, पर विनगरीकरण मतलब क्या, नगरों का पतन के तौर पर देखा जाता है कि विनगरीकरण किस प्रकार से हुआ उत्तर गुप्त काल के अंदर में, ये चीज़ यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। तो विनगरीकरण को आपको भूल कंफ्यूज नहीं होना है कि विनगरीकरण मतलब कुछ और, विनगरीकरण मतलब ना नगरीकरण का उल्टा हो जाता है। नगरीकरण मतलब नगरों का विस्तार होना, पर विनगरीकरण मतलब नगरों का पतन होना जैसा माना जाता है, ठीक है, माना नहीं जाता, मतलब होता ही वही है। दूसरा टॉपिक यहाँ पे रहेगा उत्तर गुप्तकालीन नगरीकरण में मुख्य विशेषता। जो उत्तर गुप्त काल के नगरीकरण है उसकी मुख्य विशेषता किस प्रकार की है, नगरों के अंदर में क्या खासियत रही, किस प्रकार के नगर बनाए गए, ठीक है, जीवन निर्वाह के आधार पर नगरों का शुरुआत किस प्रकार से हुआ, आर्थिक संदर्भ में नगरों का क्या इंपॉर्टेंस था, तो ये सारा कुछ यहाँ पे आपको बताना होगा, ठीक है, समझ में आता है। अगले लेसन की ओर बढ़ते हैं, लेसन नंबर सिक्सटीन, जहाँ पे हम बात करते हैं पुरालेखों और ग्रंथों में प्रारंभिक मध्यकालीन नगरीकरण के बारे में, ठीक है। पुरालेख के अंदर में किस प्रकार से नगरीकरण को डिफाइन किया गया, तो यहाँ पे एक टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट बनकर आता है मंदिर और नगरीकरण के बारे में, ठीक है। आज के समय में मैंने मॉर्निंग के अंदर में वीडियो डाला था एम एच आई जीरो टेन का, उसके अंदर में मैंने ये सेम एग्जाम्पल दिया था कि आज के समय में अयोध्या के अंदर में राम मंदिर बन रहा है, बाईस जनवरी को उद्घाटन हो जाएगा उसका। उद्घाटन होने के बाद और अयोध्या का पूरा जो स्वरूप है ना वो एक तरह से परिवर्तित हो जाएगा।
क्योंकि एक तरह से टूरिस्ट का हब बन जाएगा, ठीक है, बहुत सारे लोग वहाँ पे ट्रैवल करेंगे, दर्शन करने के लिए जाएंगे। आर्थिक तौर पे ना वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा मजबूत होंगे, ठीक है, वहाँ की जो ज़मीन है, वहाँ के जो होटल है, वहाँ के जो घर हैं, उनकी कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, मतलब आर्थिक तौर पे मजबूत होंगे। तो किस प्रकार से एक मंदिर के कारण से नगरीकरण का विस्तार होगा, इसके बारे में यहाँ पे आता है। मंदिर और नगरीकरण का क्या तालमेल है, ये चीज़ें यहाँ पे रहती हैं। पुरालेख ग्रंथों के अंदर में प्रारंभिक मध्यकालीन नगरीकरण किस प्रकार से बताया गया, नगरीकरण किस प्रकार से होता है, किस प्रकार से विस्तार होता है, उनका जो मेन स्वरूप किस प्रकार का है, ये आपका यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। एम एच आई जीरो टेन के बारे में एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको याद रखना चाहिए। एम एच आई जीरो टेन के अंदर में जितने भी क्वेश्चन बनकर आएंगे ना, ऑलमोस्ट ज़्यादातर क्वेश्चन सिमिलर होते हैं, सब में एक ही चीज़ पूछा जाता है नगरीकरण के बारे में। कुछ क्वेश्चन ही आपको समझ में आएगा कि ये वाला क्वेश्चन अलग है, पर ज़्यादातर क्वेश्चन आपको ऐसे दिखेंगे पूरे बुक के अंदर में जो एकदम सिमिलर एक ही पैटर्न पे एक ही क्वेश्चन पूछा जाता है, बट टाइम पीरियड अलग अलग हो जाता है। थोड़ा चीज़ें समझ में समझना अगर कोशिश करोगे तो समझ में आएगा, अदरवाइज कंफ्यूजन होती है। अब इसका प्लस पॉइंट ये रहता है कि इजी रहता है, इजी टू राइट रहता है, आप इजीली इसका आंसर लिख सकते हो अगर आपको क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आ रहा है तो। अगर आपको क्वेश्चन का पैटर्न समझ में नहीं आया तो आप इसका आंसर नहीं लिख पाओगे, जिसके कारण से प्रॉब्लम क्या होती है कि आप क्वेश्चन कंफ्यूज होगे, गलत आंसर लिखोगे, नंबर कटेंगे, ठीक है। और ये इजी भी है और टफ भी है। एम एच आई जीरो टेन सबसे टफ बुक भी मानी जाती है आपके MA History के अंदर में, क्योंकि इसका जो टाइम पीरियड है ना नगरीकरण के क्वेश्चन का, वो बहुत लंबा टाइम पीरियड को कवर करता है पूरा बुक। पूरा लंबा टाइम पीरियड कवर करने के कारण से क्या है कि कंफ्यूजन होता है कि कौन सा टॉपिक मतलब कौन सा क्वेश्चन में किस तरह का आंसर बनना है, ये थोड़ा कंफ्यूजन करता है। तो आपको थोड़ा सा इसके अंदर में सब्र करके थोड़ा सा लिखना है, टाइम देना है बुक को स्टडी करने के अंदर में। जो मैं वीडियोस के अंदर में कोई टॉपिक बता रहा हूँ उसको आपको स्टडी करना है। ऑलरेडी The E Nub के ऊपर में बहुत सारे क्वेश्चन पर मैंने सॉल्व करवा रखे हैं, उन क्वेश्चंस को देखने, अगर आप उन क्वेश्चंस को देखोगे तो भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा, जिससे आपके अच्छे नंबर बन सकते हैं। अगले टॉपिक और बढ़ते हैं, लेसन नंबर 17, जहां पे हम बात करेंगे सल्तनत और इसके नगरों के बारे में। सल्तनत काल भैया दिल्ली की सल्तनत के बारे में हम बात करते हैं। यहाँ पे दो टॉपिक बनकर आता है। पहला टॉपिक तो ये रहेगा सल्तनत काल के अंदर में नगर शहरों का उत्थान किस प्रकार से हुआ, मतलब सल्तनत काल के अंदर में दिल्ली जैसे जो शहर थे उनका विकास किस प्रकार से हुआ, ठीक है, ये क्वेश्चन आपका रहेगा। और दूसरा यहाँ पे टॉपिक आपका रहता है दिल्ली सल्तनत के अधीन नगरीकरण की प्रक्रिया किस प्रकार की थी, ठीक है, दिल्ली सल्तनत थी तो वहां पे नगरीकरण का विस्तार कैसे हुआ, ठीक है, दिल्ली सल्तनत मतलब क्या, सल्तनत काल, ठीक है, पूरा सल्तनत काल के अंतर्गत में दिल्ली का किस तरह से विकास हो रहा था, दिल्ली के अंदर में नगरीकरण की प्रक्रिया का किस तरह से विकास हो रहा था, ये यहाँ पे आपको बताना होगा। लेसन नंबर 18 जहां पे हम बात करते हैं क्षेत्रीय नगरों के बारे में। अब देखो सल्तनत काल का एक तरह से पतन होना शुरू हो जाता है। सल्तनत काल के पतन होने के साथ साथ चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में सल्तनत काल का पतन होता है। तो यहाँ पे टॉपिक बनकर आता है कि सल्तनत काल के पतन होने के साथ में जो क्षेत्रीय नगरों का उदय या विकास किस प्रकार से हुआ, राजधानी नगरों का विकास किस प्रकार से हुआ, क्षेत्रीय नगर जो नगर थे उनका विकास किस प्रकार से हुआ, ये आपका क्वेश्चन बनकर आता है लेसन नंबर 18 के अंदर में।
यहाँ पे अगर देखोगे कौन कौन सा नगर का विकास हुआ, जैसे दिल्ली का पतन होता है या सल्तनत काल का पतन होता है, तो यहाँ पे बंगाल, दक्खन, बहमनी, मा, मालवा, गुजरात, जौनपुर और विजयनगर जैसे साम्राज्यों का उदय होता है, क्षेत्रीय राज्यों का उदय होता है। और इसका मेन रीजन क्या रहता है कि जो दिल्ली सल्तनत है उसका पतन हो जाता है। तो दिल्ली सल्तनत का पतन कैसे हुआ, चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में दिल्ली सल्तनत के पतन का इंपैक्ट क्या पड़ा, प्रभाव क्या पड़ा, विशेषता क्या थी, ये सारा कुछ आप बता सकते हो। दिल्ली सल्तनत के पतन के बाद में क्षेत्रीय नगरों का उदय होता है। जैसे दिल्ली सल्तनत का जो विस्तार था ना, जिस तरह से फैलाव था, जैसे ही दिल्ली सल्तनत कमजोर होती है वहां पे पतन होना शुरू होता है। तो, तो जो भी क्षेत्रीय नगर थे, चाहे आप मालवा की बात करो, विजयनगर की बात करो, बंगाल की बात करो, गुजरात की बात करो, तो सबने अपने आप को स्वतंत्र घोषित करना शुरू कर दिया कि भैया मैं तो स्वतंत्र हूँ, मेरे ऊपर किसी का कोई अधिकार नहीं है। और कई सारे क्षेत्रीय नगरों का उदय देखा जाता है। तो किस प्रकार से हुआ ये आपको यहाँ पे बताना होगा। लेसन नंबर 19 जहाँ पे हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत में मंदिर नगरों के बारे में। ठीक है, प्रायद्वीपीय भारत, प्रायद्वीपीय भारत मतलब क्या, दक्षिण भारत का जो हिस्सा है ये वाला वी शेप का, इसके अंदर में मंदिर नगरों का निर्माण किस प्रकार से हुआ, प्रायद्वीपीय भारत में मंदिर नगरों का अभ्युदय किस प्रकार से इनका उदय हुआ, इसके बारे में आपको बताना है। मंदिर नगरों की विशेषता किस प्रकार से होती थी, मंदिर नगर ना आर्थिक संदर्भ में भी बहुत इंपॉर्टेंट होता था। जैसे अभी एग्जाम्पल है अयोध्या का करंट एग्जाम्पल, अगर आप कुछ समय पहले के अगर देख के चलोगे ना, काशी विश्वनाथ बना, ठीक है, उज्जैन का महाकालेश्वर जो मंदिर है वो बना, ठीक है, महाकाल मंदिर जो बना, तो वो सारे ना जैसे ही उनका विकास हुआ, प्रॉपर तरीके से उसको विकसित किया गया ना, उसके बाद वहाँ के आसपास का जो क्षेत्र है आर्थिक तौर पे मजबूत होता चला गया। ठीक है, किसी भी जगह का, आज दुबई जो है उसका जो दुबई मतलब जो मक्का मदीना है, मक्का मदीना है, उसका मेन खासियत क्या है भैया कि वहाँ के आसपास का जो क्षेत्र है ना, मक्का मदीना के कारण से काफ़ी ज़्यादा विकसित हो रहा है, क्योंकि हर साल लाखों लोग लाखों लोग अलग अलग जगह से ट्रैवल करते हैं वहाँ पे दर्शन करने के लिए। सेम भारत के अंदर में बात कर लो, चाहे आप ना किसी भी जगह का कोई भी मंदिर उठा के देख लो, वहाँ पे इस तरह की चीज़ें हैं। तो उसके आसपास का क्षेत्र भी विकसित होता है। जब आप किसी क्षेत्र को निर्माण करते हो, एक क्षेत्र को केंद्रीय केंद्रीकृत करते हो ना, तो उसके आसपास का क्षेत्र भी विकसित होता है। तो मंदिर नगरों की विशेषता किस प्रकार की थी, और मंदिर नगर के बारे में जब भी हम बात करते हैं तो सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपको प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में देखने के लिए मिलता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा मंदिरों का निर्माण प्रायद्वीपीय भारत के अंतर्गत ही किया गया। लेसन नंबर ट्वेंटी जहाँ पे हम बात करेंगे दक्षिण भारत के अंदर में आयाम गौरवशाली विजयनगर के बारे में। ठीक है, गौरवशाली नगर विजयनगर किस प्रकार का था भैया, गौरवशाली विजयनगर क्या है? तो देखो विजयनगर का अगर क्वेश्चन बनकर आ रहा है ना भैया, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है विजयनगर का। विजयनगर का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि अक्सर एग्जाम में इससे क्वेश्चन बनकर आते हैं। तो विजयनगर काल के दौरान में नगरीकरण की प्रक्रिया किस प्रकार की थी, ठीक है, तो विजयनगर काल के दौरान में नगरीकरण किस प्रकार से हुआ, नगरीकरण का विस्तार किस प्रकार से हुआ, किस तरह से नगरों को अलग अलग पार्टों में बांटा गया, नगरों को रेगुलेट करने के लिए किस तरह की व्यवस्था अपनाई गई, किस तरह की उनकी प्रशासन व्यवस्था थी, ये आपको यहाँ पे डिफाइन करना होगा। तोरण द्वार किस तरह से बनाए जाते थे, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, मतलब नगरों का स्वरूप किस प्रकार का था, सारा कुछ यहाँ पे आपको कवर करके विजयनगर के अंदर में चलना होगा। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका रहेगा।
लेसन नंबर 21, दिल्ली नदी जो थी, दिल्ली नदी मतलब जो यमुना नदी के किनारे दिल्ली बसा हुआ है, दिल्ली नदी तटीय मैदान में सल्तनत राजधानी नगर के बारे में। तो दिल्ली के तटीय क्षेत्र के अंदर में राजधानी नगरों की स्थापना, जैसे कि आप सभी स्टूडेंट जानते हो कि दिल्ली जो है यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है, और यमुना नदी के किनारे बसे होने के कारण से राजधानी के तौर पे क्यों स्थापित किया गया? तो सबसे पहला रीजन तो ये था कि नदी जो आज के समय में आपके पास फ्लाईओवर है ना, फ्लाईओवर है, एक्सप्रेस वे है कि आप यमुना एक्सप्रेस वे पकड़े और एक जगह से दूसरी जगह चले गए, फटाफट टाइम कम लगा, ठीक है, डायरेक्टली एक जगह से दूसरी जगह कनेक्ट करता है। पर पहले के टाइम में ना यातायात के साधन के तौर पे नदियों को ही माना जाता था और इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती थी नदियाँ, ठीक है। तो अब क्या हुआ, दिल्ली दिल्ली यमुना नदी के किनारे बसे होने के कारण से ना एक यातायात के साधन के तौर पर भी देखा गया, और नदी के किनारे जो ज़्यादातर शहर विकसित हुए इसका मेन रीज़न क्या था कि भोजन का ना जो व्यवस्था था ना, कहीं जीवन व्यापन का आधार वो महत्वपूर्ण होता था नदियों के ऊपर स्वरूप पर डिपेंड रहता था जीवन व्यापन के आधार के लिए। जो भी लोग नदी के किनारे विकसित हुए उनका मेन मोटिव क्या रहता था कि जीवन व्यापन के आधार के लिए ना सबसे इंपॉर्टेंट रोल नदी प्ले करती थी, तो उसके कारण से नदी के आसपास का क्षेत्र विकसित हुआ। तो दिल्ली के क्षेत्रों का विकास किस प्रकार से हुआ, दिल्ली के आसपास का क्षेत्रों का उदय किस प्रकार से हुआ, ये प्रॉपर आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। लेसन नंबर 22 जहाँ पे हम बात करते हैं मुगलकालीन नगरों के स्थानिक विशेषताओं के बारे में। जो मुगलकालीन नगर हैं उनकी स्थानिक व्यवस्था विशेषता किस प्रकार की थी, मुगलकालीन नगरों के अंदर में स्थानिक व्यवस्था किस प्रकार से रही, मुगल के दौरान में जो नगर बनाए गए, ठीक है, जो भी आसपास का जो क्षेत्र नगर के तौर पर स्थापित हुआ तो उनकी स्थानिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, ये आपको बताना है, ठीक है। लेसन नंबर 23 जहाँ पे हम बात करते हैं मध्यकालीन दक्कन के अंदर में नगरों के स्वरूप के बारे में। दक्कन का जो क्षेत्र है उसके अंदर में नगरों का स्वरूप किस प्रकार का था, ये वाला जो क्वेश्चन है ना आपका लेसन नंबर 22 वाला, ये वाला भी क्वेश्चन आपका चैप्टर इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर अब इसके बाद लेसन नंबर 23 के बाद जितने भी लेसन आएंगे ना और जिसमें नाम यूज हो रहा है, जैसे बीजापुर, गोलकुंडा, और जो भी नाम यूज होगा ना वो एक केस स्टडी के तौर पे है कि इस नगर का विस्तार किस प्रकार से हुआ, केस स्टडी के तौर पे आपको बताना होगा, ठीक है। तो लेसन इंपॉर्टेंट होंगे, उसको ध्यान में रखकर चलना और केस स्टडी के तौर पे उन क्वेश्चंस को आपको स्टडी करना होगा। तो लेसन नंबर 23 जहाँ पे हम बात करते हैं मध्यकालीन दक्कन में नगरों के स्वरूप के बारे में, तो बीजापुर गोलकुंडा के किला नगर का विकास किस प्रकार से हुआ। तो देखो बीजापुर गोलकुंडा को अगर आप देखोगे तो दोनों किला नगर के तौर पे जाने जाते थे, ठीक है। यहाँ पे किल नगरों को किलाबंदी तौर पे पूरी तरह से किलाबंदी करके बनाया गया नगरों का, ठीक है। तो नगर का किलाबंदी किस प्रकार से किया जाता था, किस प्रकार से रहे, इसके बारे में आपको यहाँ पे बताना होगा। अगला जो टॉपिक आपका आता है दक्खन के मुख्य औद्योगिक क्षेत्र के बारे में आता है। जो दक्खन का औद्योगिक क्षेत्र था और औद्योगिक क्षेत्र के कारण से नगरों का विकास किस प्रकार से हो रहा था, इसके बारे में आपको यहाँ पे बताना होगा। <coughs> लेसन नंबर 24 जहां पे हम बात करते हैं नगरीय सांस्कृतिक समाज के बारे में। ये कुछ खास नहीं है, नगरीय संस्कृति समाज किस प्रकार का है, नगर का संस्कृति और समाज किस प्रकार का रहा, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है, कुछ खास रहता नहीं है यहाँ पे। लेसन नंबर 25 इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे आप बात करोगे आगरा, फतेहपुर सीकरी और शाहजहानाबाद के बारे में। शाहजहानाबाद दिल्ली का पुराना नाम है, ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है कि राजधानी शहर के तौर पे किस प्रकार से आगरा विकसित हुआ, फतेहपुर सीकरी विकसित हुआ, शाहजहानाबाद विकसित हुआ, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आएगा। इंपॉर्टेंट लेसन आपका रहने वाला है, पीछे कई बार एग्जाम में बनकर आया भी है इस लेसन से क्वेश्चन। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन यही रहेगा कि मुगल काल में आगरा का विकास का वर्णन बताओ करो। ठीक है, मुगल काल के अंदर में आगरा का विकास किस प्रकार से हुआ। दूसरा यहाँ पे टॉपिक रहेगा मुगल काल की राजधानी के तौर पे राजधानी शहरों के रूप में आगरा, फतेहपुर सीकरी और शाहजहानाबाद की तुलना करना है। ठीक है, जैसे मुगल काल के अंदर में ना राजधानी थी पहले आगरा, फिर फतेहपुर सीकरी, फिर शाहजहानाबाद हुआ, तो किस प्रकार से तीनों के अंदर में डिफरेंस है ये आपको बताना है। आगरा, फतेहपुर सीकरी और शाहजहानाबाद के अंदर में ये आपको डिफाइन करना होगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर रहता है। लेसन नंबर 26 जहाँ पे हम बात करेंगे धार्मिक नगरीय स्थल के बारे में, अजमेर, बनारस, पंढरपुर के बारे में। अब देखो धार्मिक नगरीय स्थल के अंदर में मतलब क्या, जहाँ पे धर्म के संदर्भ में इंपॉर्टेंट है वो नगर। अजमेर, अजमेर शरीफ, बनारस में कई सारे मंदिर थे, पंढरपुर सेम उसी तरह से। तो किस प्रकार से धार्मिक स्थल के तौर पे ना नगरों का विकास हुआ, तो यहाँ पे तीनों से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है, अजमेर से भी, बनारस से भी, पंढरपुर से भी। तो इसको आप पढ़ के चलोगे एज ए केस स्टडी के तौर पे कि तीनों की इंपॉर्टेंस क्या थे, तीनों के अंदर में किस तरह से विस्तार हुआ नगरों का, सारा कुछ आपको पढ़कर चलना है। इस लेसन, इस पूरे बुक के अंदर में जितने भी क्वेश्चन बनेंगे ना, सारे नगरीकरण के संदर्भ में ही बनने वाले हैं, तो नगरीकरण के संदर्भ में ही आपको स्टडी करना है। ठीक है, लेसन नंबर 27 जहाँ पे हम बात करेंगे मछलीपट्टनम के बारे में, एक अध्ययन केस स्टडी हैगा यहाँ पे। तो मछलीपट्टनम है क्या, तो मछलीपट्टनम ना जैसे देखोगे तो पुर्तगालियों का वहाँ पे प्रभाव रहा। ठीक है, तो पुर्तगाली के तौर पे प्रभाव रहा वहाँ पे, उन्होंने बंदरगाह तौर पे स्थापित किया उसको, किस तरह से पूरा उनके अधिपत्य में रहा, पुर्तगालियों के अधिपत्य में रहा, इसका प्रभुत्व किस प्रकार से रहता है रहता है सोलहवीं शताब्दी के अंदर में मछलीपट्टनम के ऊपर में, और इसकी इंपॉर्टेंस क्या थी पुर्तगालियों के लिए, इसको आपको यहाँ पे डिफाइन करना होगा। लेसन नंबर ट्वेंटी एट जहाँ पे हम बात करेंगे पूंजीवाद, उपनिवेशवाद और प्रारंभिक आधुनिक भारत के नगरों के बारे में। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन बनकर आता है कि पश्चिम भारत के अंदर में अठारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में पूंजीवाद तथा उपनिवेशवाद के प्रभाव के बारे में, ठीक है, कि जो पश्चिम भारत का जो क्षेत्र है, ठीक है, अठारहवीं शताब्दी के अंदर में पूर्वार्ध का, तो पूंजीवाद तथा उपनिवेशवाद का प्रभाव किस प्रकार से पड़ा, इसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है, आपको इसको यहाँ पे बताना होगा। लेसन नंबर ट्वेंटी नाइन के अंदर में अगर आप देखोगे तो पतन नगर, ठीक है, किस तरह से नगरों का पतन हुआ सोलहवीं और अठारहवीं शताब्दी के अंदर में, तो सूरत सूरत, कोची और गोवा, हुगली के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। सूरत, कोचीन, गोवा और हुगली के बारे में क्वेश्चन बनकर आता है कि यहाँ की सामाजिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, नगरीय व्यवस्था किस प्रकार की थी, और ये जो पूरा टाइम पीरियड था ना सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में, जहाँ पे उपनिवेशिक दौर शुरू हो चुका था और धीरे धीरे ये जो नगर थे ना किसी पतन हो रहे थे और दोबारा से यहाँ पे नगरीकरण का विस्तार होना शुरू हुआ। तो गोवा, कोची और सूरत, हुगली के किस तरह से व्यवस्था थी, सामाजिक व्यवस्था और नगरीकरण व्यवस्था किस प्रकार की रही, ये आपको यहाँ पे बताना होगा। Lesson number twenty eight, thirty, lesson number thirty सॉरी लेसन नंबर थर्टी, जिसके अंदर हम बात करेंगे अठारहवीं सदी में नगर के बारे में, और ये दो पार्ट के अंदर में रहेगा, अठारहवीं सदी नगर एक, नगर दो। अठारहवीं सदी के अगर आप नगर की बात करते हो तो यहाँ पे ढाका, पटना, अहमदाबाद और बेंगलोर के बारे में बताना होगा। और यहाँ पे दूसरा जो लेसन रहेगा जहाँ पे आपका आएगा मुर्शिदाबाद, हैदराबाद और पुणे, लाहौर और श्रीरंगपट्टनम के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। तो ये जो दोनों चैप्टर है ना, जैसे जितने भी नाम है यहाँ पे ना, ढाका, पटना, अहमदाबाद, बेंगलोर, ठीक है, मुर्शिदाबाद, हैदराबाद, पुणे, लाहौर और श्रीरंगपट्टनम, ये सारे केस स्टडी के तौर पे हैं। तो इसको केस स्टडी के तौर पे एक एक जगह का आपको पढ़ के चलना है कि पटना के अंदर में किस तरह से विकास हुआ, किस तरह से नगरीकरण रहा, नगर का विस्तार किस तरह रहा अठारहवीं सदी के अंदर में, किस तरह का उनका स्ट्रक्चर था, ये पढ़ के चलोगे। तो सेम तरीके से जितने भी नगर से रिलेटेड नाम आ रहे ना, मछलीपट्टनम आए, अजमेर आए, जो भी आए ना, उनको उस संदर्भ में आपको पढ़ के चलना है, ठीक है। केस स्टडी वाला, केस स्टडी वाला कई बार आपका टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन में भी आता है बताने के लिए, और ज़्यादातर क्वेश्चन जो होते हैं ये केस स्टडी वाले छूट जाते हैं, क्योंकि हर एक केस स्टडी के अंदर में अलग तरीके से बताया जाता है कि मुर्शिदाबाद का अलग तरीके से विकास हुआ होगा, पटना का अलग तरीके से विकास हुआ होगा, तो ये आपको यहाँ पे बताना होगा, ठीक है, समझ में आता है। लेसन नंबर ट्वेंटी थर्टी टू, जिसके अंदर हम बात करेंगे लखनऊ एक अध्ययन के बारे में। तो लखनऊ का राजनीतिक और सांस्कृतिक तौर पर किस प्रकार का योगदान रहा, लखनऊ नवाबों का शहर, किस तरह का योगदान रहा, किस तरह से उनका विकास हुआ सांस्कृतिक और राजनीतिक तौर पर, ये आपको बताना है, ठीक है। लेसन नंबर थर्टी थ्री, जहां पे हम बात करेंगे औपनिवेशिक भारत में आश्रित नगरीकरण तथा नगरीकरण के नवीन शहरी रूप के बारे में, ठीक है, किस तरह से ये नगरीकरण के शहरी रूप थे, जो आधुनिक रूप थे ना, वो बात करते हैं हम औपनिवेशिक भारत के अंदर में। अब उपनिवेशिक भारत मतलब क्या, गुलामी का दौर है और नगरीकरण का एक अलग रूप के तौर पे विकास हो रहा था, जहां पे ये टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन बनकर आता है रेलवे और रेलवे नगर क्या थे, तो रेलवे कॉलोनियों का निर्माण किया गया, रेलवे लाइंस के आसपास में रेलवे कॉलोनियों का निर्माण किया गया। आप रेलवे से जाते होगे तो कई जगह रेलवे कॉलोनियाँ देखा होगा आपने, पीले कलर के बने रहते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट क्वार्टर्स के तौर पे देखते हैं रेलवे वालों के लिए, रेलवे अधिकारियों के लिए। तो रेलवे नगर का निर्माण किस प्रकार से हुआ, हिल स्टेशंस क्या हुआ होते थे, ठीक है, और नगरों का विभाजन अंग्रेजी सरकार के द्वारा किस तरह से किया गया, ये वाला टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। और इसमें से ज़्यादा टॉपिक आपके जो रहते हैं ना शॉर्ट नोट्स के अंदर में आता है, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में आता है। तो यहाँ पे नगरों का विभाजन अगर आप देखोगे तो श्वेत और अश्वेत नगरों के तौर पर निर्माण किया गया, जिसमें श्वेत नगर व्हाइट्स के लिए बनाया गया था और अश्वेत नगर ब्लैक्स के लिए बनाया गया था, इंडियंस के लिए अश्वेत नगरों का निर्माण किया गया। तो किस तरह से नगरों का विभाजन हुआ श्वेत और अश्वेत के अंदर में, ये क्वेश्चन आपका बनकर आता है। आगे मैं बात करूं लेसन नंबर थर्टी फोर, जहां पे हम बात करेंगे औपनिवेशिक नगरों के अंदर में नस्ल, वर्ग और जातिता के बारे में, ठीक है। तो किस तरह से औपनिवेशिक नस्ल नगरों के अंदर में नस्ल और जातिता के बारे में पूछ बताया जाता है, किस तरह से बांटा गया नस्ल और जातिता के आधार पर, ये रहता है। बट ये कुछ खास क्वेश्चन ये एग्जाम में बहुत कम पूछा जाता है, तो यहाँ पे इसको छोड़ सकते हो। लेसन नंबर थर्टी फाइव, नगर एक भव्य प्रदर्शन स्थल के तौर पे, ठीक है, औपनिवेशिक स्थापत्य कला और नगर नियोजन, ये भी बकवास क्वेश्चन है, कुछ खास पूछा नहीं जाता। लेसन नंबर थर्टी सिक्स, ये भी नगर आंदोलन के रूप में, ठीक है, नगर की जैसे देखो आज के समय में ना ये जो लेसन नंबर थर्टी फाइव है, थर्टी सिक्स है, ठीक है, इनका मेन मोटिव क्या है कि जैसे आज के समय में क्या होता है कि किसी को सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करना है, ठीक है, भव्य प्रदर्शन करना है, आंदोलन करना है, तो वो उस जगह जाएगा ना जहाँ पे सबका ध्यान आकर्षित हो। अगर मान लो बिराने में किसी एकदम बंजर जगह पे जाकर दूर दूर तक कोई सुनने वाला नहीं, वहां पे जाकर प्रदर्शन में बैठ गया, भैया मैं धरना प्रदर्शन कर रहा हूँ, आंदोलन कर रहा हूँ, भूख हड़ताल पे हूँ, तो कोई उसकी बात सुनेगा? वो जब तक इंडिया गेट नहीं आएगा, जंतर मंतर नहीं जाएगा, जब तक तो कुछ होना नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से किस मतलब किस प्रकार से एक नगर जो था आंदोलन के रूप में, आंदोलन स्थल के रूप में विकसित हुआ, ठीक है, प्रदर्शन जो भव्य प्रदर्शन स्थल के तौर पे विकसित हुआ, इसके बारे में इन दोनों चैप्टर के अंदर में आपको बताना होता है। पर ये क्वेश्चन काफी समय से इस लेसन से पूछा नहीं जाता, तो यहाँ पे इनको अवॉइड कर सकते हो। लेसन नंबर थर्टी फाइव जहाँ पे हम बात करें तो औपनिवेशिक भारत में आधुनिक नगर के बारे में पूछा जाता है कि औपनिवेशिक भारत के अंदर में आधुनिक नगर किस प्रकार के थे, औपनिवेशिक काल के दौरान में शहरी नियोजन की अवधारणा किस प्रकार की थी। अब देखो बंगाल के अंदर में शहरी नियोजन की प्रक्रिया चलाई जाती है, श्वेत अश्वेत नगरों का निर्माण किया जाता है, और किस प्रकार से अपनी सुरक्षा को देखते हुए, बाकी चीज़ों को देखते हुए औपनिवेशिक काल के दौरान में जो अंग्रेजी सरकार थी उसने किस प्रकार से नगरों का विस्तार किया, विकास किया, इसके बारे में आपको बताना होगा। लेसन नंबर थर्टी एट जहाँ पे हम बात करेंगे ब्रिटिश शासन के अधीन भारत में नगरीय नियोजन पद्धति के बारे में, ठीक है, जब ब्रिटिश सरकार था वहाँ पे भारत के अंदर में नगर नियोजन व्यवस्था किस प्रकार की चलाई गई, ठीक है, और नगर नियोजन व्यवस्था पर गोडसे और बोगले के विचार क्या थे, ये वाला टिप्पणी बेस पीछे क्वेश्चन बनकर आया था एग्जाम में, तो इसको आप पढ़ के चलोगे कि गोडसे और बोगले के विचार क्या थे, ठीक है, नगर नियोजन पद्धति के ऊपर में जो ब्रिटिश सरकार के द्वारा चलाया जा रहा था। लेसन नंबर थर्टी नाइन जहाँ पे हम बात करें तो उत्तर औपनिवेशिक नगरों की दशा के बारे में पूछा जाता है कि उत्तर औपनिवेशिक जो नगर थे उनकी दशा किस प्रकार की थी, किस तरह से रहा। उत्तर औपनिवेशिक मतलब क्या, जैसे ही औपनिवेशिक काल का अंत हुआ, जैसे ही औपनिवेशिक सत्ता का अंत हुआ, तो उसके बाद में नगरों की दशा किस प्रकार की थी, नगरों का उदय किस प्रकार से हुआ औपनिवेशिक काल के बाद में, ठीक है, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद में जो आरंभिक दशक के अंदर में नगर का उदय हुआ, जैसे जैसे ही औपनिवेशिक सत्ता का अंत हुआ तो जो भी नगर थे, शहर थे, उनका उदय हुआ, तो उनके ऊपर किस तरह का दबाव था, नगरी दबाव दबाव किस प्रकार का था, किस तरह से विस्तार होना है, किस तरह से बनना है, उनके पास क्या अधिकार थे, इसको लेकर यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट रहेगा चैप्टर नंबर फोर्टी, जहाँ पे हम बात करेंगे बम्बई के केस स्टडी के बारे में। सॉरी, बम्बई का एक अध्ययन, बम्बई एक अध्ययन केस स्टडी के तौर पे बम्बई को बताना है कि बम्बई का उदय किस प्रकार से हुआ, विकास किस प्रकार से हुआ, बम्बई की स्टोरी क्या है, बम्बई बम्बई बना कैसे, बम्बई ही मुंबई बना कैसे, ठीक है, इंपॉर्टेंट स्टेट और इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पे ये वाला टॉपिक आपका आता है। तो ये हमने पूरे बुक का एनालाइज किया कि पूरे बुक के अंदर में चालीस लेसन है, हर लेसन के अंदर में कितने टॉपिक बन रहे, क्या टॉपिक हैं, किस तरह के टॉपिक थे, पहले कौन से टॉपिक आ रखे हैं, कौन से टॉपिक आ सकते हैं, इसके बारे में हमने डिस्कस किया। और ऑलरेडी The E Nub के ऊपर में बहुत सारी वीडियोस डली हुई हैं, MA History के रिगार्डिंग में ऑलमोस्ट पाँच सौ से ज़्यादा वीडियोस डली हुई हैं।
ठीक है, तो आप उन वीडियोस को देख सकते हो जिससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस कई सारे पार्ट्स में डल रखी हैं एम एच आई जीरो टेन के, तो उनको देखें जिससे आपके एग्जाम में बहुत मदद मिलने वाली है। और साथ ही साथ यहाँ पे हम वीडियो एंड करेंगे, बट रिक्वेस्ट यही रहेगा आप सभी व्यूअर से, अगर अभी तक आपने हमारे The E Nub चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करें जिससे उनको भी इस वीडियो का बेनिफिट मिल सके। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट यही रहेगी कि अगर हमारी वीडियो आपको सभी स्टूडेंट्स के लिए वैल्यूबल लग रही है, अग-, अगर आपके वीडियो वैल्यूबल है हमारी, मतलब आपके लिए वीडियो वैल्यूबल है, तो आप डोनेट ज़रूर करें जिससे हम अपने आप को अपडेट कर सकें और आपको टाइम से वीडियो बनाकर दे सकें जिससे आप उसको स्टडी कर सको और टाइम से हमारी क्लास कंटिन्यू रहे, ठीक है, बंद ना हो क्लास, उसके लिए आपको डोनेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो रिक्वेस्ट यही रहेगा कि आप सभी स्टूडेंट डोनेट करें और अपने दोस्तों से भी डोनेट करने के लिए बोलें। यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.